Pram, stroller, buggy, travel system, इन चारों में से आपको अपने baby के लिए क्या लेना चाहिए? कहीं आप कंफ्यूज तो नहीं? अगर आप ऑनलाइन Stroller खरीदने जाएंगे तो आप देखेंगे कि एक ही प्रोडक्ट पे Pram, Buggy, Stroller सब कुछ एक साथ मेंशन कर देते हैं, जिससे कंफ्यूजन बहुत बढ़ जाता है। तो आइए इस वीडियो में जानते हैं कि इन सब में क्या डिफरेंस है और हमें अपने baby के लिए क्या लेना चाहिए। तो सबसे पहले बात करते हैं कि prams क्या होते हैं। Pram न्यूबॉर्न baby के लिए डिज़ाइन किए गए हैं। ये उन बच्चों के लिए हैं जो अभी ठीक से सीधे बैठ नहीं सकते। Pram को आप न्यूबॉर्न से सिक्स मंथ तक के baby के लिए यूज़ कर सकते हैं। Pram में एक बैसिनेट होता है जो हमारे baby को लेटने और सोने के लिए एक कंफर्टेबल और फ्लैट सरफेस देता है। इसमें कैनपी भी होती है जिससे आप अपने बच्चे को हवा और धूप से बचा सकते हैं। Prams काफ़ी बल्कि होते हैं जिससे इन्हें भीड़ भाड़ वाली जगह पे ले जाना काफ़ी मुश्किल हो जाता है। अगर आप ये जानना चाहते हैं कि इंडिया में टॉप strollers कौन से हैं तो मैंने इस टॉपिक पे एक कॉम्प्रिहेंसिव वीडियो बनाया है जिसमें मैंने 2500 से 25,000 तक के strollers को कंपेयर किया है। वो वीडियो आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में और पिन कमेंट में मिल जाएगा। अब बात करते हैं strollers की। Strollers में रिक्लाइनिंग सीट होती है जिसमें आपका baby बैठ भी सकता है और लेट भी सकता है। Stroller को आप न्यू बॉर्न से चार साल तक के बच्चों के लिए यूज़ कर सकते हैं। Stroller का डिज़ाइन कॉम्पैक्ट होता है और इसे हम इजीली फोल्ड भी कर सकते हैं, जिस वजह से इसे आसपास वाली जगह पे ले जाना काफ़ी आसान होता है। अब बात करते हैं Buggy की। Buggy की सीट रिक्लाइन नहीं होती, इसलिए ये उन बच्चों के लिए होती है जो आराम से कंफर्टेबली बैठ सकते हैं। ये बहुत ही लाइट वेट और ट्रैवल फ्रेंडली होती है, जिससे इसे आसपास ले जाना बहुत ही आसान होता है। Buggy जनरली बड़े बच्चों के लिए होती है जो आसपास ज़्यादा ट्रैवल करते हैं या वो चलते चलते जल्दी थक जाते हैं। जैसा कि मैंने बताया, Buggy को आप छः महीने से ऊपर के बच्चों के लिए ही यूज़ कर सकते हैं क्योंकि इसकी सीट रिक्लाइन नहीं होती। Buggy Pram और Stroller की तुलना में काफ़ी हल्की और एजाइल होती है, जिस वजह से इन्हें भीड़ भाड़ वाली जगह पे ले जाना काफ़ी आसान होता है। Buggy Stroller और Pram से सस्ती भी होती है, लेकिन इसमें ज़्यादा features नहीं होते और स्टोरेज स्पेस भी नहीं होता। अब बात करते हैं Travel System की। Travel System कार सीट और Stroller का एक कॉम्बिनेशन है। इसमें हम baby को बिना डिस्टर्ब किए Stroller से कार सीट और कार सीट से Stroller में शिफ्ट कर सकते हैं। तो अगर आप कार सीट और Stroller दोनों लेने की सोच रहे हैं तो आप एक कंबाइंड Travel System ले सकते हैं। दोस्तों, Pram, Stroller और Buggy को काफ़ी इंटरचेंजेबली यूज़ किया जाता है और अलग-अलग कंट्रीज़ में इनके अलग-अलग मीनिंग हैं। इसलिए मैं आपको सजेस्ट करूंगी कि आप नाम पे ज़्यादा ध्यान ना दें और अपनी रिक्वायरमेंट के हिसाब से ही प्रोडक्ट लें।
अगर आप जानना चाहते हैं कि एक Stroller लेने से पहले आपको कौन-कौन से पैरामीटर्स चेक करने चाहिए, क्या चीज़ें नेसेसरी हैं एक Stroller में जो आपके बच्चे की सेफ्टी के लिए बहुत इंपॉर्टेंट है, तो इस टॉपिक पे मैं ऑलरेडी एक वीडियो बना चुकी हूँ जिसका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगा है तो प्लीज़ इसे लाइक कीजिए और मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। Thank you so much for watching. Bye bye.